हम लोग चुनाव जिताना हराने वाली बात नहीं है, लेकिन एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आप किसी के एडवाइज़र के तौर पे या एडवाइजरी कैपेसिटी में आप चीज़ों को ड्राइव कर रहे हैं या चीज़ों को सजेस्ट कर रहे हैं या उसको एग्जीक्यूट कर रहे हैं, अगर परिणाम आपके हिसाब से नहीं आता है तो you should be man enough and humble enough to say कि भी मेरे से नहीं हुआ, I quit, इसमें क्या दिक्कत है।
मैं एक नई वाक्य संरचना के साथ अपना यही सवाल फिर से पूछता हूं आपसे। prashant kishor सक्रिय राजनीति में एक दफा आए थे जेडीयू के परचम तले, चीजें जेडीयू के हिसाब से prashant kishor ने नहीं की या prashant kishor के हिसाब से जेडीयू नहीं की, the jury is still out. Prashant Kishor दोबारा सक्रिय राजनीति में क्या आएंगे?
बिल्कुल आएंगे, बिल्कुल आएंगे।
कब आएंगे?
अब ये मेरे पास समय और, और परिस्थिति क्या बनती है उस पर डिपेंड करेगा। राजनीति में निश्चित तौर पे आएंगे, क्योंकि मैंने पहले भी कहा है, फिर रिपीट कर रहा हूँ, मेरा जीवन का ध्येय जो मैं अभी कर रहा हूँ इसको कर, पूरी ज़िंदगी भर करते रहना नहीं है।
अपनी पार्टी बनाएंगे?
नहीं, मुझे नहीं मालूम है इन चीज़ों,
नहीं मालूम है या आप अपने पत्ते अभी खोलना नहीं चाहते हैं?
नहीं नहीं, मुझे सही में नहीं मालूम है। अगर आप मेरे से दो साल पहले या डेढ़ साल पहले अगर आपने ये पूछा होता कि आगे आप क्या करेंगे, तो मैं आपको नहीं बता सकता कि मैं बंगाल में बैठा होऊंगा। और इस जब आपसे पिछली बार बात हुई थी और उस समय आपसे जब मेरी लंबी बात हुई, तो अगर आपने पूछा होता कि भाई आगे डेढ़ साल का क्या प्लान है, तो मैं वही बता सकता था जो मुझे दिख रहा है। जीवन में सब चीज़ें जो है, मेरा ऐसा मानना है कि जीवन में कई चीज़ें और रादर ज़्यादातर चीज़ें आपके अनुसार, आपकी इच्छा के अनुसार या आपके सोचे के अनुसार नहीं चलती हैं। You have to live with it. कि कुछ चीज़ें आपके अनुसार होंगी, कुछ चीज़ें आपके अनुसार नहीं होंगी, जो नहीं होंगी फिर you have to work around it. मैंने जेडीयू ज्वाइन करके पॉलिटिक्स में अपनी एक शुरुआत करने की कोशिश की, सफलता नहीं मिली। फिर जो काम जानते थे, समझते थे, जिस क्षेत्र में थोड़ा बहुत कुछ अपनी जगह बनाई हुई थी, उसमें वापस लौटे हैं। इसमें फिर से करके कुछ अच्छा अगर दिखाएंगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि बेहतर समझ, बेहतर तैयारी के साथ फिर से पॉलिटिक्स में उतरा जा सकता है और काम वहाँ पर किया जा सकता है। ये गारंटी नहीं है कि फिर मैं वहाँ फेल नहीं हो जाऊँगा, लेकिन मैं फेलियर से उससे डरता नहीं हूँ। फिर फिर ट्राई करेंगे, अगर फिर सफल नहीं हुए तो फिर से फिर से और बेहतर बनने का प्रयास करेंगे।
और उस प्रयास के क्रम में बिहार जाइएगा क्योंकि वहां लोग खोज रहे हैं आपको।
नहीं, बिल्कुल ठीक है, बिहार तो जाएंगे ही। अगर देखिए, जब अगर पॉलिटिक्स में हैं तो नहीं, सपने सपने तो मैं किसी को क्या दिखाऊंगा, लेकिन मैं ये ज़रूर कह सकता हूं कि अगर मैं किसी भी प्लेटफॉर्म से पॉलिटिक्स करूं, किसी भी फॉर्मेशन में पॉलिटिक्स करूं, बिहार तो उसके सेंटर में रहेगा ही रहेगा, क्योंकि मैं वहां से आता हूं तो मेरी पॉलिटिक्स बिहार से अलग तो हो ही नहीं सकती है।
नौजवानों को बहुत सपने दिखाकर आए थे आप।
लेकिन किस फॉर्म, किस शेप, किस टाइम में होगी, उसको बेहतर तभी बता पाएंगे जब वो चीज़ें सामने उभरेंगी।
चलिए भविष्य से वर्तमान पर लौटते हैं। MamataBanerjee से आप पहली दफा कब मिले थे?
2015 से मैं दीदी से मिलता रहा हूँ। 2015 में दीदी बिहार के इलेक्शंस को जब का जो रिजल्ट आया था तो शपथ ग्रहण समारोह में आई थी, तब मैं उनसे मिला था।
पहली बार। और उसके बाद उन्होंने यहाँ बुलाया, मैं यहाँ आया भी 2016 इलेक्शन से पहले, और कई दिनों तक ऐसी हमारी उनकी बातचीत भी चलती रही कि शायद यहाँ मदद की ज़रूरत है या हम लोग कुछ यहाँ कर सकते हैं क्या। लेकिन उनको भी और मुझे भी ऐसा उस समय लगा कि ऐसी कोई ज़रूरत है नहीं, और मैं खुद बिहार के उस समय अपने असाइनमेंट में व्यस्त था, तो फिर हुआ नहीं। लेकिन मेरा संपर्क उनसे 2015 से है।
फिर 2016 में संभावना, एक बातचीत चल रही थी कि
बातचीत नहीं, हम लोग यहाँ पर आके मेरे दस बीस पंद्रह दस पंद्रह लड़के यहाँ पर रहे भी, देखा भी उन्होंने, तो हम लोग को ऐसा लगा कि इतनी कोई ज़रूरत है नहीं, आप बहुत आसानी से चुनाव जीत रहे हैं। उस समय हम लोग का ऐसा अनुमान था। और एक जो मैंने आपको पहली बात बताई थी कि एक एक्सुबरेंस यूथ वाला जो होता है कि भाई जो बड़ी लड़ाई है, जो कठिन लड़ाई है, वहाँ जाए, और पंजाब और यूपी उस समय बड़ी लड़ाई दिख रही थी, इसलिए वहाँ चले गए।
अच्छा, और चुनाव में सहयोग की दृष्टि से बातचीत कब शुरू हुई? लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद जब बीजेपी की 18 सीटें आ गई?
नहीं, ये तो बात जैसे मेरी उनसे बातचीत तो हमेशा रही है। चुनाव के रिजल्ट आने के मुझे लगता है कि 2 से 3 हफ्ते के दौरान हम लोग मिले होंगे, उस समय से ही बात बातचीत कुछ ऐसा है नहीं, एक मीटिंग हुई उसके बाद से मैंने बताया ठीक है, अगर आप जो कुछ भी मेरे से बन पड़ेगा मैं करूँगा।
प्रशांत, आप कैमरे के सामने इतने विनम्र नजर आते हैं अपनी बातचीत में, ममता बनर्जी के बारे में इस तरह के दावे राजनीतिक टिप्पणीकार नहीं करते हैं, और उन्होंने अक्रॉस द बंगाल में अलग-अलग पत्रकारों से, कॉलमिस्टों से, अलग-अलग इंक्लिनेशन वाले लोगों से मिला। एक क्वेरी सबकी साझा थी कि ममता बनर्जी की स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग देखने के बाद कि आ, कभी वो बहुत वात्सल्यमयी और कभी बहुत प्रतिशोधमयी हो सकती हैं, दोनों ही रूप हैं उनके, तो वो आपकी बात कैसे मान लेती हैं? सब लोगों ने कहा है कि लिटरली सारे फैसले आप ही कर रहे हैं, एग्जेजरेशन है
देखिए, इन इन बातों का कोई इन इन बातों का कोई मायना नहीं है कि कितनी बातों में मेरी बात सुनी जा रही है और कितनी में नहीं सुनी जा रही है।
या सत्य है?